यह आपके दातों के लिए अच्छा है और सबसे बढ़कर यह आपकी इम्म्यूनुटी को काफी हद तक बढ़ा देगा इसे साबुन समद्ध होईए, बस खा लीजिए तो हम यहाँ हैं अगर आपके पास आम का पेड़ हो, आस पास मैं तो रोजाना, दो-तीन ताजे आम के पत्ते खाईए जब वो ऐसे घुलाबी रंके होते हैं, तब यह खाने में अच्छे लगते हैं जब वो हरे होते हैं, तब चबाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी आप खा सकते हैं यह आपके दातों के लिए अच्छा है, और सबसे बढ़कर, यह आपकी इम्म्यूनिटी को काफी हद तक बढ़ा देगा हर रोज एक आमका पत्ता, मतलब मस्बूत इम्म्यूनिटी इम्म्यूनिटी महामारी के इस मौसम में अभी सबसे बड़े गुणों में से एक है इसलिए हर रोज सिर्फ एक पत्ता खा कर अपनी इम्म्यूनिटी को मस्बूत कीजिए इसे साबुन से मद्ध होईए, बस खा लीजिए रोज नीम खाने से बस यही होता है वो शरीर में कैंसर कोशिकाओं की संख्या को एक खास प्रतीशत तक रखता है ताकि वे शरीर के खिलाफ गिरों न बना सकें इसलिए नीम खाना बहुत जरूरी है नीम से जुड़ी सिर्फ एक चीज है, कि अगर आप इसे ज़ादा खालें तो ये स्पर्म सेल्स या शुक्राणूओं को भी मारता है मतलब हमें कम आबादी का सौभाग्य मिलेगा अगर दुनिया में सभी काफी नीम खाने लगें ये शुक्राणूओं को मारता है इसलिए इसे कम मात्रा में खाना चाहिए क्योंकि किसी के साथ क्या होना चाहिए ये तै करना हमारा काम नहीं है और गर्वती महिलाओं को गर्भ धारन करने के बाद चार महीनों तक या सुरक्षित होने के लिए गर्व धारन करने के बाद पाँच महीनों तक नीम नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये शुकराणूं को मारता है जब गर्व में बच्चे का विकास हो रहा होता है तब भी शुकराणूं की भूमिका होती है एक खास समय तक, चार महीनों का समय बताया गया है, पर मैं पांच महीने कह रहा हूँ, पांच महीनों के बाद खाना ठीक है